नमस्कार नाधी टीव में आपका बहुत सुवागत है और पहुँआ आपके साथ अन्पमाखोब रहे प्रिटीन में सबसे पहले बात करेगे 36 कड़ की कॉंग्रस निता कणिया कुमार 36 कड़ के बलासपूर पहुचे जहां उन्होंने मस्तूरी में जनसभा को संबोधित किया और पार्टी प्रत्याशी देवेंद्र यादाओ के पक्ष में वोट दिनी की अपील की वहीं उन्होंने कहा कि देश में रोजकारी का मुद्दा, महंगाई का मुद्दा और विकास का मुद्दा छोड़कर बीजेपी राम मंतिर के मुद्दे पर चुनावर रही है जबकि देश को विकास चाहिए, महंगाई कम होना चाहिए, बेरोजकारों को रोजकार मिलना चाहिए वहीं उन्होंने कहा कि देश में महंगाई इतनी हैं कि हम अपनी अगली पीड़ी के लिए कुछ नहीं कर पा रहे हैं सिर्फ कमा रहे और खा रहे हैं पैसा जमा नहीं हो पा रहा है इसलिए देश से मोदी सरकार को हटाना है और कॉंग्रिस का हाथ मचपूत करना है अधिस साल से आ रहे हैं और वही काना गार करें वही रिकार्ट लिया करें आपका वोट ले जाते हैं तो उन पहते हैं इस देश में लेटनाओं के बच्चों का बढ़िश प्रक्षित हो सकता है अगर बात पुरी मंत्री बन जाए तो वेटा का वेशी सिए से क्रेंटी बना हो सकता है अतीद में लोगों को भी इंद्याइक अद्नाव करेंगा और अपनी आने वाली प्रक्षित रखने के लिए नियाई प्रक्षित बढ़ना में देगा यही अभी प्रक्षित मैं आप इसन से क्रेंट उसने था प्रक्षित बना हो प्रक्षित को भी इने वाली प्रक्षित